आज हम पर रीड करेंगे the heart of the tree chapter के क्वेश्चन आंसर्स को। तो क्वेश्चन नंबर वन है, the poet says the planting a tree will lead so many things, name some of them. यानी पोइट का कहना है कि प्लांट लगाने से बहुत सी चीज़ें होंगी, तो उनमें से हमें कुछ यहाँ पर लिखनी है। तो आंसर है यहाँ पर, a tree provide cool shade, a tree provide shelter to bird. यानी एक ट्री से छाँव मिलती है, एक ट्री से पक्षियों को घर मिलता है। और भी हम यहाँ पे लाइन ऐड कर सकते हैं, आप अपनी मर्जी से ऐड कर लेना। नेक्स्ट है, how does the poet relate planting a tree with birds song. तो यहाँ पर पोइट ने प्लांट लगाने का को, प्लांट लगाने का बर्ड से क्या संबंध बताया है। आंसर है, he says that the man plant the sweet home for the singing bird in the sky near heaven. यानी इस पोइट का कहना है कि एक इंसान जब पेड़ लगाता है तो वो एक घर लगाता है उन पक्षियों के लिए जो हेवन के पास गाना गाती हैं, मतलब सुंदर सुंदर गीत गाती हैं। Third question, according to the poet what effect does the act of planting a tree have on person's neighbourhood. तो यहाँ पर पूछा गया है कि पोइट के मुताबिक अगर एक इंसान पेड़ लगाता है तो उसके आसपास इसका क्या असर होगा। आंसर इसमें, the poet compares planting of a tree with a blessing that the plant give to his neighbour. By planting the tree he will bring transformation and aid in the growth and prosperity of life on earth. Poet कहता है कि ट्री लगाने से उस ट्री की ब्लेसिंग्स उसके साथ साथ उसके आसपास हर किसी को मिलेगी, क्योंकि प्लांट लगाने से वहाँ के इन्वायरमेंट में बदलाव होगा, वहाँ के इन्वायरमेंट की ग्रोथ होगी और जो हमारा अर्थ है उसकी प्रोस्पेरिटी बढ़ेगी, साथ ही वहाँ पे ऑक्सीजन ये सब चीज़ें हर किसी को मिलेगी। Why does the poet refers to a tree as a friend of the sun and sky? Poet ने सन और स्काई का दोस्त ट्री को क्यों बताया है? The poet says that the tree is a friend of sun because it shares their benefit like a friend and help to create cool breeze to lessen the, uh, lessen the heat and of the sun and glare of the sky. Poet का कहना है कि सूरज और स्काई का दोस्त इसलिए बताया है ट्री को क्योंकि एक दोस्त की तरह ये भी अपने आपस में चीज़ों को बदलते हैं। जैसे यहाँ पर बताया गया है कि ट्री जो है सूरज की गर्मी को कम करने में मदद करता है और साथ ही आसमान, आसमान की ठंडी हवाओं के साथ वो लहराता है। Question five, which lines does the poet repeat in all three stanzas? तो आंसर इसे what does he plant who plant a tree, ये लाइन बार बार इस पूरी पोएम में रिपीट हुई है। नेक्स्ट है, एक लाइन दी गई है he plant the forest heritage वाले। तो क्वेश्चन पूछा गया है who is he being refers to here. यहाँ पर ही किसके लिए यूज हुआ है? ही यूज हुआ है उस पर्सन के लिए जो ट्री को लगा रहा है।
B question, who is harvest of coming age? What is harvest of coming age? तो हार्वेस्ट ऑफ कमिंग एज क्या है? तो आंसर है the harvest of coming age is basically being refers to the forthcoming generation which being taking all the advantage of planting tree. यहाँ पर हार्वेस्ट ऑफ कमिंग एज का मतलब है कि आने वाली जनरेशन इन पेड़ लगे हुए पेड़ों का मजा ले सकती है, वो इनके फ्रूट्स खाएगी और इनमें इंजॉय करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका C, what does the poet mean unborn eye? Unborn eye का मतलब क्या है? Poet is being refers to the future generation who are still unborn but will be born in the future and will find pleasure in the sight of the tree which have grown being in the height of by that time. Poet का कहना है कि आने वाली जनरेशन यानी भविष्य में वो बच्चे जो अभी तक जन्मे नहीं हैं, वो बच्चे जब जन्म ले लेंगे तो इन पेड़ों को देखकर वो बहुत खुश होंगे और इन्हें, क्योंकि उस समय तक ये जो पेड़ है वो बड़े हो चुके होंगे। Second question, who is the hollow who plant a tree? Question है what does the term in the hollow of his hand mean? Hollow of his hand mean the palm of his hand where one is most protect, so it bring a sense that the man does not want to risk the growth of a land. Hollow of hand का मतलब है कि उन खाली हाथों से, हथेलियों से किसी को प्रोटेक्ट करना। इसका मतलब है कि एक इंसान कभी भी लैंड पर उन पेड़ की ग्रोथ को कभी भी नुकसान नहीं पहुंचाना चाहेगा। B question, what does he hold? Hold यहाँ पे लिखा है he hold the growth of nation is hand. C question, how does the act of planting tree contribute our nation's growth? एक प्लांट लगाने से नेशंस की ग्रोथ कैसे होगी? आंसर है tree are essential for the maintenance of ecological balance. They not only give shelter to birds and beast but also produce oxygen which is essential for life on earth. Tree cause rain to fall and provide us food and material for shelter and clothing. Without tree the world will turn into a desert and life become impossible. मतलब कहने का मतलब ये है ट्री जो है हमारी इकोलॉजिकल बैलेंस, हमारे इन्वायरमेंट के इकोलॉजिकल बैलेंस को बनाए रखता है। ये हम बर्ड्स को आ, घर भी ही नहीं देता बल्कि हमें ऑक्सीजन भी प्रोवाइड करता है। इसकी वजह से बारिश होती है, इसकी वजह से फूड मिलता है, इसकी वजह से जानवर और पक्षियों को रहने का घर मिलता है, इससे हमारे कपड़े भी बनते हैं। और बिना ट्री के जो हमारा जो दुनिया है वो बिल्कुल डेजर्ट के समान बन जाएगी। इसलिए इनको लगाना चाहिए जिनसे हम ये सब चीज़ मिले और हमारा इन्वायरमेंट बना रहे। नेक्स्ट है what message does the poet want to convey. इस पोएम के जरिए पोइट क्या मैसेज देना चाहती है? The Heart of the Tree is a meaningful poem with a message that one who plant a tree not contribute to the better of the nature but for all the creature but he also help in nation's growth. यहाँ पर पोइट इस पोएम की से ये मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं कि जब एक इंसान प्लांट लगाता है तो वो सिर्फ नेचर को ही बेटर नहीं बनाता, साथ ही वो अपने नेशंस की ग्रोथ में भी मदद करता है।
Second question, the poet state that planting a tree will have many positive effect in the future. कि पोइट का कहना है कि पेड़ लगाने से भविष्य में बहुत ज़्यादा इसका फ़ायदे होंगे। तो आपको इस स्टेटमेंट को बताना है कि क्या आप इस बात से एग्री हैं और क्यों। तो आंसर इसमें tree provide seed sand bird seed sand birds, these seeds dry up but they do not die. They lie in the soil. When they get proper condition to growth, they sprout and grow up into a tree again. They become forest and provide benefit to the coming generation. कहने का मतलब ये है कि ट्री से बीज निकलते हैं, बर्ड्स यानी कलियाँ निकलती हैं। ये बीज सूख तो जाएँगे पर कभी ख़राब नहीं होंगे। इनको हम सोइल में लगाकर, मिट्टी में लगाकर फिर से कलियाँ खिला सकते हैं और फिर से वो ट्रीज में बन जाएँगे। तो इससे हमें जो फॉरेस्ट मिलेगा वो आने वाली जनरेशन के लिए भी फ्यूचर में बेहतरीन हो रहेगा। नेक्स्ट है deforestation is most is most of critical environment. अब देखिए इसमें ये बताया गया है कि डिफोरेस्टेशन यानी पेड़ों की कटाई से क्या-क्या नुकसान होने वाले हैं, क्या-क्या उनसे हमें डिसएडवांटेज होंगे और साथ ही इसको रोका कैसे जा सकता है। तो यहाँ पे कॉन्सिक्वेंसेस बताई है यानी उसके असर ट्री के काटने इसकी वजह से क्या-क्या हमें देखने को मिलेगा। Increase in temperature and global warming. Second है increase soil erosion by wind rain and increase flooding, extinction of wildlife, disruption of water cycle, deforestation cost drought and desertification. Next है steps to address this problem and raise awareness, कि किस तरीके से इस प्रॉब्लम को कम किया जाए, लोगों में जागरूकता लाई जाए। तो पहला है plant a tree, use less paper. Third recycle paper and cardboard, use recycle product but only sustainable wood product, sorry buy only sustainable wood product, don't buy product containing palm oil, reduce meat consumption, do not burn firewood extensively excessively. ठीक है, तो यहाँ पर हमारी ये वीडियो कंप्लीट होती है। सॉरी रुकिए, इसमें एमसीक्यूज भी हैं, उन्हें और देख लीजिए। फर्स्ट का आंसर है स्काई, टिक द करेक्ट में, सेकंड में प्लेन्स, थर्ड में सिविक और फोर्थ है कूल एंड टेंडर। इन पर आपको टिक लगानी है। तो यहाँ पर हमारी एक्सरसाइज के एमसीक्यूज भी ख़त्म होती हैं। अगर आपने पोएम का एक्सप्लेनेशन नहीं देखा है तो उसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।